स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, समुद्री शैवाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इन्हें इक्कीसवीं सदी का चिकित्सीय भोजन कहा जाता है। दो, बड़े समुद्री शैवाल घने पानी के नीचे के जंगलों का निर्माण करते हैं। तीन, वे अतिरिक्त पोषक तत्वों को अवशोषित करके और समुद्री रासायनिक क्षति का संकेत देकर जैव संकेतक के रूप में कार्य करते हैं। उपरोक्त में से कितने कथन सही नहीं हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, इनमें से कोई भी नहीं। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। समुद्री शैवाल, इन्हें इक्कीसवीं सदी का चिकित्सीय भोजन कहा जाता है, अतः कथन एक सही है। समुद्री शैवाल अधिकतर अंतर्ज्वारीय क्षेत्र में समुद्र के उथले और गहरे पानी में व मुहाना तथा बैक वाटर में भी पाए जाते हैं। समुद्री शैवाल पानी के नीचे जंगलों का निर्माण करते हैं, जिन्हें केल्प वन कहा जाता है। ये जंगल मछली, घोंघे आदि के लिए नर्सरी का कार्य करते हैं, अतः कथन दो सही है। गौरतलब है कि भारत के समुद्रों में लगभग 844 समुद्री शैवाल प्रजातियां पाई जाती हैं। वे अतिरिक्त पोषक तत्वों को अवशोषित करके और समुद्री रासायनिक क्षति का संकेत देकर जैव संकेतक के रूप में कार्य करती हैं। अतः कथन तीन सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम यानी CRSP का उद्देश्य शौचालय निर्माण पर सब्सिडी देकर ग्रामीण जीवन स्तर में सुधार करना था, जो भारत का पहला राष्ट्रव्यापी ग्रामीण स्वच्छता प्रयास था। दो, स्वच्छ भारत अभियान गलियों और सड़कों को साफ करने तथा देश के सामाजिक बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए वर्ष 2014 में सरकार द्वारा शुरू किया गया एक राष्ट्रीय अभियान है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वर्ष 1986 में केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम यानी CRSP शुरू किया गया। इसका उद्देश्य सब्सिडी वाले शौचालय निर्माण के माध्यम से ग्रामीण जीवन स्तर को बढ़ाना था, जो भारत की प्रारंभिक राष्ट्रव्यापी ग्रामीण स्वच्छता पहल का प्रतीक था। अतः कथन एक सही है। स्वच्छ भारत अभियान गलियों और सड़कों को साफ करने तथा देश के सामाजिक बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए 2 अक्टूबर 2014 को सरकार द्वारा शुरू किया गया एक राष्ट्रीय अभियान है। अतः कथन दो सही है। स्वच्छता से संबंधित अन्य योजनाएं। वर्ष 1999 में शुरू किए गए संपूर्ण स्वच्छता अभियान यानी TSC में वर्ष 2012 तक संपूर्ण स्वच्छता का लक्ष्य रखा गया था। इसमें खुले में शौच को समाप्त करने और स्वच्छता तथा अपशिष्ट प्रबंधन में सुधार के लिए कम लागत के तरीकों एवं बड़े पैमाने पर अभियानों पर जोर दिया गया था। टीएससी कार्यक्रम की सफलता के बाद भारत सरकार यानी जीओआई ने अक्टूबर 2003 में निर्मल ग्राम पुरस्कार यानी स्वच्छ ग्राम पुरस्कार की शुरुआत की। स्वच्छ भारत अभियान देश की गलियों और सड़कों को साफ करने तथा सामाजिक बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए 2 अक्टूबर 2014 को सरकार द्वारा शुरू किया गया एक राष्ट्रीय अभियान है। अगला प्रश्न है, स्वच्छ भारत मिशन शहरी यानी SBM-U के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे वर्ष 2014 में आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया था। दो, SBM-U 1.0 अपना लक्ष्य हासिल करने में सफल रहा और 100% शहरी भारत को ODF घोषित किया गया। तीन, SBM-U के दूसरे चरण का लक्ष्य ODF से आगे बढ़कर ODF plus और ODF plus plus तक जाना तथा शहरी भारत को कचरा मुक्त बनाने पर ध्यान केंद्रित करना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। स्वच्छ भारत मिशन शहरी यानी SBM-U आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने 2 अक्टूबर 2014 को शहरी क्षेत्रों में स्वच्छता, सफाई और उचित अपशिष्ट प्रबंधन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से स्वच्छ भारत मिशन शहरी की शुरुआत की। इसकी शुरुआत एक राष्ट्रीय अभियान के रूप में की गई थी, अतः कथन एक सही है। SBM-U का पहला चरण शौचालयों तक पहुंच और व्यवहार परिवर्तन को बढ़ावा देकर शहरी भारत को खुले में शौच से मुक्त यानी ODF बनाने के लक्ष्य को प्राप्त करने पर केंद्रित था। SBM-U 1.0 अपना लक्ष्य हासिल करने में सफल रहा और 100% शहरी भारत को ODF घोषित किया गया, अतः कथन दो सही है। SBM-U के दूसरे चरण का लक्ष्य ODF से आगे बढ़कर ODF plus और ODF plus plus तक जाना तथा शहरी भारत को कचरा मुक्त बनाने पर ध्यान केंद्रित करना है, अतः कथन तीन सही है। गौरतलब है कि इसमें स्थायी स्वच्छता प्रथाओं, अपशिष्ट प्रबंधन एवं एक चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने पर बल दिया गया है। अगला प्रश्न है, व्यापार और विकास रिपोर्ट 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे विश्व व्यापार संगठन द्वारा जारी किया जाता है। दो, यह वैश्विक वित्तीय सुधारों, मुद्रास्फीति, असमानता और संप्रभु ऋण संकट से निपटने के लिए अधिक व्यवहारिक नीतियों तथा प्रमुख बाजारों की मजबूत निगरानी का आग्रह करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो।
चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। व्यापार और विकास रिपोर्ट 2023। व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी अंकटाड व्यापार और विकास रिपोर्ट 2023 में चेतावनी दी गई है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था की रफ्तार धीमी हो रही है। बता दें कि पिछले साल की तुलना में अधिकांश क्षेत्रों में विकास धीमा हो गया है और केवल कुछ देश ही इस प्रवृत्ति से आगे निकल रहे हैं, अतः कथन एक सही नहीं है। यह वैश्विक वित्तीय सुधारों, मुद्रास्फीति, असमानता और संप्रभु ऋण संकट से निपटने के लिए अधिक व्यवहारिक नीतियों तथा प्रमुख बाजारों की मजबूत निगरानी का आग्रह करता है, अतः कथन दो सही है। यह रिपोर्ट वित्तीय स्थिरता हासिल करने, उत्पादक निवेश को बढ़ावा देने और बेहतर रोजगार सृजन के लिए राजकोषीय, मौद्रिक तथा आपूर्ति पक्ष उपायों के साथ संतुलित नीतियों के समन्वय से वैश्विक अर्थव्यवस्था को सही दिशा में आगे बढ़ाने हेतु कार्यों का प्रस्ताव करती है। अगला प्रश्न है, Development Impact Bond के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक प्रकार की वित्तीय सुरक्षा है जिसका उपयोग निजी निवेशकों को आकर्षित करके कम संसाधन वाले देशों में विकास कार्यक्रमों को वित्त पोषित करने के लिए किया जाता है। दो, इसमें पारंपरिक बॉन्ड की अधिकांश विशेषताओं का अभाव होता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Development Impact Bond यह एक प्रकार की वित्तीय सुरक्षा बॉन्ड है जिसका उपयोग निजी निवेशकों को आकर्षित करके कम संसाधन वाले देशों में विकास कार्यक्रमों को वित्त पोषित करने के लिए किया जाता है। इसे सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड का एक उप प्रकार माना जाता है, अतः कथन एक सही है। इसमें पारंपरिक बॉन्ड की अधिकांश विशेषताओं का अभाव होता है, अतः कथन दो सही है। बॉन्ड एक निश्चित अवधि के साथ आते हैं, लेकिन वे निवेशकों को रिटर्न की एक निश्चित दर की पेशकश नहीं करते हैं। इसके बजाय बॉन्ड का पुनर्भुगतान मुख्य रूप से उस परियोजना की सफलता पर निर्भर करता है जिसे बॉन्ड की बिक्री से प्राप्त आय का उपयोग करके सब्सिडी दी गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्म पर विचार कीजिए जिसमें एक तरफ प्रसिद्ध नाम और दूसरी तरफ शहर दिए गए हैं। A Manchester of India Panipat, B Sugar Bowl of Karnataka Belgaum, तीन City of Waves अहमदाबाद। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से युग्म सुमेलित है या सुमेलित है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल दो और तीन, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अहमदाबाद, जिसे Manchester of India कहा जाता है, यह ब्रिटिश शहर के समान अपनी कपड़ा कौशल की झलक प्रस्तुत करता है, अतः युग्म एक सुमेलित नहीं है।
बेलगामी जिला, जिसे पहले बेलगाम जिला भी कहा जाता था, यह भारत के कर्नाटक राज्य का एक जिला है। इस जिले को Sugar Bowl of Karnataka के रूप में जाना जाता है, जहां एक दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर भूमि का उपयोग वाणिज्यिक उत्पादन के लिए किया जाता है और इसने पिछले दशक में गन्ना उत्पादन में मांड्या जिले को विस्थापित कर दिया है। अतः युग्म दो सुमेलित है। Panipat हरियाणा का एक ऐतिहासिक शहर है। यह शहर भारत में City of Waves या बुनकरों का शहर और कपड़ा शहर के नाम से प्रसिद्ध है। कपड़ों के पुनर्चक्रण का वैश्विक केंद्र होने के कारण इसे कास्ट ऑफ कैपिटल के रूप में भी जाना जाता है। अतः युग्म तीन सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, डब्ल्यूटीओ के मत्स्य पालन वित्त पोषण तंत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह अहितकर सहायकी को सीमित करने, विश्व में मछलियों को संरक्षित करने और विकासशील तथा अल्प विकसित देशों में मछुआरों की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के संबंध में नियम स्थापित करता है। दो, इसका संचालन डब्ल्यूटीओ द्वारा साझेदार संगठनों जैसे राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन यानी एफएओ, विश्व बैंक समूह तथा कृषि विकास अंतर्राष्ट्रीय कोष द्वारा संयुक्त रूप से किया जाता है। तीन, इस फंड का उद्देश्य विधायी परिवर्तन और डब्ल्यूटीओ अधिसूचना प्रस्तुतियां सहित डब्ल्यूटीओ नियमों के साथ सब्सिडी उपायों को संरेखित करने में सदस्य देशों की सहायता करना है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। डब्ल्यूटीओ मत्स्य पालन वित्त पोषण तंत्र, यह अहितकर सहायकी को सीमित करने, विश्व में मछलियों को संरक्षित करने और विकासशील तथा अल्प विकसित देशों में मछुआरों की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के संबंध में नियम स्थापित करता है। अतः कथन एक सही है। इसका संचालन डब्ल्यूटीओ द्वारा साझेदार संगठनों जैसे राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन यानी एफएओ, विश्व बैंक समूह तथा कृषि विकास अंतर्राष्ट्रीय कोष द्वारा संयुक्त रूप से किया जाता है। अतः कथन दो सही है। इस फंड का मुख्य उद्देश्य डब्ल्यूटीओ नियमों के साथ अपनी सब्सिडी नीतियों को संरेखित करने के प्रयासों में सदस्य देशों को तकनीक सहायता प्रदान करना है। इस समर्थन में कानूनी और विनियमों में आवश्यक परिवर्तन करना तथा नए समझौते के दायित्वों के अनुसार डब्ल्यूटीओ अधिसूचनाएं तैयार कर उन्हें प्रस्तुत करना शामिल होना चाहिए। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, United Kingdom England, Scotland, Wales और उत्तरी आयरलैंड से बना है। दो, विंडसर फ्रेमवर्क के अंतर्गत पृथक ग्रीन और रेड लेन के स्थापना का प्रावधान है, जो क्रमशः उत्तरी आयरलैंड तथा यूरोपीय संघ के बीच व्यापार से संबंधित है।
उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। United Kingdom, England, Scotland, Wales और उत्तरी आयरलैंड से बना है, अतः कथन एक सही है। विंडसर फ्रेमवर्क के अंतर्गत पृथक ग्रीन और रेड लेन की स्थापना का प्रावधान है। यह क्रमशः उत्तरी आयरलैंड तथा यूरोपीय संघ के बीच व्यापार से संबंधित है, अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ब्रेनोवेयर मस्तिष्क ऑर्गेनाइड को माइक्रो इलेक्ट्रोड के साथ एकीकृत करता है, जिससे एक ऑर्गेनॉइड न्यूरल नेटवर्क यानी ओ एन एन बनता है, जो सीधे कंप्यूटिंग प्रक्रिया में जीवित मस्तिष्क ऊतक को शामिल करता है। दो, ब्रेन ऑर्गेनॉइड थ्री डी ऊतक है जो मानव मस्तिष्क की संरचना और कार्य का अनुकरण करते हैं। वे मानव भ्रूण स्टेम सेल से प्राप्त होते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ब्रेनवेयर एक अभिनव कंप्यूटिंग प्रणाली है जो मस्तिष्क जैसे ऊतकों को इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ जोड़ती है। ब्रेनोवेयर मस्तिष्क ऑर्गेनाइड को माइक्रो इलेक्ट्रोड के साथ एकीकृत करता है, जिससे एक ऑर्गेनॉइड न्यूरल नेटवर्क बनता है। यह सीधे कंप्यूटिंग प्रक्रिया में जीवित मस्तिष्क ऊतक को शामिल करता है, अतः कथन एक सही है। ब्रेन ऑर्गेनॉइड थ्री डी ऊतक है जो मानव मस्तिष्क की संरचना और कार्य का अनुकरण करते हैं। वे मानव भ्रूण स्टेम सेल से प्राप्त होते हैं और स्व-संगठित होने में सक्षम होते हैं, अतः कथन दो सही है। मस्तिष्क ऑर्गेनॉइड मस्तिष्क की कोशिका संरचना के समान होते हैं और मस्तिष्क की विकासात्मक प्रक्रिया को प्रतिबिंबित कर सकते हैं। इन्हें मानव मस्तिष्क के विकास तथा मस्तिष्क से संबंधित बीमारियों का अध्ययन करने के लिए मॉडल के रूप में उपयोग किया जाता है। ओ एन एन कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क से भिन्न होते हैं जो सिलिकॉन चिप्स से बने होते हैं, क्योंकि वे जैविक न्यूरॉन्स का उपयोग करते हैं जो अपने पर्यावरण से अनुकूलन और सीख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। एक, अंतरिम बजट का उद्देश्य सरकारी व्यय और आवश्यक सेवाओं की निरंतरता सुनिश्चित करना है, जब तक कि नई सरकार कार्यभार संभालने के बाद पूर्ण बजट पेश न कर दे। दो, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखा जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।